सब्सक्राइब करें GST प्लैटफॉर्म यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन प्रेस कर लें GST और इंकम टेक्स की वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए बुद मॉनिए फ्रेंज जी एस्टी प्लैटफॉर्म के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है जी हाँ फ्रेंज ऑगस्ट 2021 का मन्त जो है वो स्टार्ट हो चुका है और इस महीने आप लोगों के लिए GST के अंदर लास्ट चांस है बिना किसी लेट फीज की अपनी पुरानी रिटरंस जो है वो फाइल कर ले और साथी साथ अगस्ट के महीने में काफी सारे कंप्लाइंसे ऐसे हैं जो कि आपको करने हैं तो इस सेशन में आपको वो सारे कंप्लाइंसे पता लगी है सबसे पहले जो हमारे पास डेट आती है वो आती है GST के लिए अगर हम लोग बात करें तो 11 अगस्ट 2021 जी हाँ फ्रेंट्स 11 अगस्ट 2021 तक आपको करना क्या है आपको अपनी GSTR1 की फाइलिंग जो कि जुलाई 2021 की सप्लाइज है और अगर आपने मंतली फाइलर्स का आप्शन ले रखा है तो आपको 11 अगस्ट 2021 तक रिटरंस जो है GSTR1 में फाइल कर दी अगर आप एक QRMP डीलर है तो आपको जुलाई के लिए फाइल नहीं करना है GSTR1 आपको फाइल कर तो उसकी जो डेट है वो है 13 अगस्ट 2021 तो GSTR1 और IFF के लिए जो डेट है वो है 11 अगस्ट और 13 अगस्ट 2021 इसी तरीके से बाकी जो डेट है वो आपको हमारी अगस्ट महिने की टैक्स मैगजीन में भी देखने को मिलने वाली है जो कि इसी हफते रिलीज होगी अगर आप आपने अभी तक सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो मैगजीन का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए नंबर्स आपको स्क्रीन पे दिये गए हैं इन नंबर्स पे कॉल करके वाट्सैप करके आप मैगजीन का सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं तो यहाँ पर मैंने आपको बत जमा करना है 25 अगस्त 2021 यह आप fix a method से भी कर सकते हैं या फिर self assessment basis पे भी इसका payment जो है वो किया जा सकता है लेकिन date जो है 25 अगस्त है उसके बाद करेंगे interest आपको payment करना होता GSTR 1 के लिए 11 अगस्त मैंने आपको अल्रेडी बता दिया है अगर आप 3B filer है याने कि आप अगर monthly filer है और आपको 3B filer करना है for the month of July 2021 तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा important है कि आपका turnover चाहे 5 करोड से कम हो या 5 करोड से ज़्यादा हो दोनों ही situation में आपको 20 अगस्त 2021 से पहले compulsory monthly filer या फिर voluntary monthly taxpayers जो है दोनों के लिए 20 अगस्त 2021 ही रखी जाती है वो 22 अगस्त ये 24 अगस्त जो है वो नहीं लगेगी इस चीज का आप खास ध्यान रखेंगे अब सबसे important date है जो कि हमारी amnesty scheme की date है जी हाँ friends amnesty scheme का ये last chance है अगर आपने इसका benefit नहीं लिया तो आपको late fees जो है अब दुबारा माफ नहीं करके दी जाएगी तो amnesty scheme की जो benefit है वो आप कब तक ले सकते हैं वो आपको लेना है 31st August 2021 से ये scheme start हुई थी 1st June 2021 से end हो जाएगी 31st August 2021 यानि कि amnesty scheme to provide relief to the taxpayers regarding late fee for pending returns ये amnesty scheme किस period के लिए applicable है हमारी पिछली magazines में भी हमने ये चीज़े discuss करी है अगर आपकी July 17 से लेके April 21 तक की return spending है तो आपको late fees जो है 500 रुपे maximum और 1000 रुपे अगर आपकी निल की return है और 1000 रुपे अगर आपकी निल की return नहीं है तो आप 31 अगस्त 2021 तक file कर सकते हैं एक सितंबर से ये amount जो है 10,000 रुपे तक जा सकता है इसमें आपको कोई भी relaxation जो है वो नहीं मिलने वाला तो ये सबसे important है 31 अगस्त 2021 से पहले amnesty scheme का benefit जो है वो ले लिए अगर आप QRMP में थे अब जाना चाहते हैं मंतली में या आप मंतली में थे अब जाना चाहते हैं QRMP में तो 1 अगस्त 2021 से आने वाले next quarter के लिए यानि की अक्टूबर से लेके डिसंबर quarter के लिए आपके लिए window जो है open कर दिया गया है आप उसमें QRMP का selection या फिर मंतली का selection जो है वो कर सकते हैं GST Returns Related और साथी साथ GST Annual Returns Related Online Training Session 8 अगस्त को organize किया गया है इसमें अगर आप registration कराना चाहते हैं तो इन numbers पे call करके WhatsApp करके आप GST Returns के सेशन के लिए भी register कर सकते हैं seats जो हैं लगभग full हो चोगी है Income Tax के अगर बात करें तो Income Tax के अंदर जो आपको TDS जमा करना है जिहां friends जुलाई महिने का जो collection हुआ है उसमें जो TDS का amount जमा करना है वो करना है 7th August 2021 तक और इस बार 94 Q को भी ध्यान में रखना है क्योंकि उसका भी TDS साथ अगस्त तक जमा होगा TDS certificate जो June quarter की return आपने file करी होंगी उसके लिए 15 अगस्त 2021 तक return file करना है इसके साथ साथ जो कुछ extensions दिये गए थे वो आपको यहां पर 30 अगस्त और 31 अगस्त के लिए extended दिये गए इसके बाद जो GSTR 7, GSTR 8 है इनकी डेट 10 अगस्त और GSTR 6 के लिए 13 अगस्त 2021 फिक्स्ट है GSTR 5 के लिए 20 अगस्त 2021 है एक नया compliance जो की GSTR पोर्टल पे आया है और वो है turnover update से related तो अगर आपको कोई भी उसमें discrepancy दिखती है तो उस turnover के data को update करने के लिए भी जो वो filing करनी है वो 31 अगस्त 2021 से पहले कर लेनी है यानि की 31 अगस्त बहुत ही important date है इसको आप लोग इस बार बिल्कुल भी miss नहीं कर सकते तो अगस्त महिने में ये कुछ important compliance है जो की आपको इस बार follow करके काम करना है otherwise आपको late fees जो है वो लग सकती चलिए इस वीडियो को ही end करते हैं आशा करते हैं कि आपको ये point clear हो गया होगा कि अगस्त महिना क्यों इतना important है और किस तरीके से इसके अंदर compliance जो है वो complete करना है अगर आपने हमारे चैनल पर first time tune in किया है तो चैनल को subscribe करने के लिए नीचे दिया गया है red clear का subscribe button press कर लिजे साथ की जो bell icon है उसे प्रेस कर लिजेगा ताकि वीडियो की notifications आप तक regularly पहुंचते रहें thank you and have a nice day subscribe करें GST platform YouTube चैनल को और bell icon प्रेस कर लें GST और income tax की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए करेंदे डिंहादार काई आप ले नीचे तर कर लाद त तू जाए है तो आ नो है लेंगा बंषी दלवर आप वाली है… माँष तैसको मारा म